हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल Easyaqua 24 में। मेरा नाम सागर है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं aquarium वाटर को क्रिस्टल क्लियर कैसे बनाए रखना है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ। इन टिप्स को फॉलो करके आप अपने aquarium को क्रिस्टल क्लियर बना सकते हैं। दोस्तों, आपके aquarium का वाटर क्वालिटी आप किस तरीके से फ़िश को फीडिंग करते हैं, किस तरीके से खाना खिलाते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, फीडिंग करते वक्त आपको कुछ बातों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला टिप है फीडिंग के बारे में। दोस्तों, आपके aquarium का साइज़ चाहे बड़ा हो या छोटा हो, आपके फ़िश का साइज़ चाहे बड़ा हो या छोटा हो, आपको फ़िश को खाना उतना ही खिलाना है जितना खाने की उसे ज़रूरत है। जब तक फ़िश खाना खा रही है उसी वक्त तक आपको खाना खिलाना है, उसके बाद उसे खाना नहीं खिलाना है। तो अगर गलती से आपने फ़िश को ज़्यादा खाना खिला दिया या ओवर फीडिंग कर दिया तो वो खाना aquarium में वैसे ही रह जाता है और फिर दोस्तों वो खाना aquarium में ही ख़राब होने लगता है। मान लीजिए आप एक कमरे में हो, आपको किसी ने खाना ला कर दिया और वो खाना आपने पेट भर खाया और कुछ खाना उसमें से बच गया, तो जो बचा हुआ खाना है वो अगर आपने क्लियर नहीं किया तो दोस्तों वो खाना ख़राब होने लगता है और उसमें से स्मेल आने लगता है। ठीक उसी तरह से aquarium में जो खाना बचा हुआ है, जो फिश ने नहीं खाया है, वो खाना aquarium में ही ख़राब होने लगता है और जो खाना ख़राब हुआ है उसके कारण पानी में अमोनिया का लेवल बढ़ने लगता है और फिर पानी में जब अमोनिया का लेवल बढ़ जाता है तो पानी क्लाउडी हो जाता है या ख़राब हो जाता है। इसीलिए दोस्तों फ़िश को खाना उतना ही खिलाइए जितना खाने की उसे ज़रूरत है। सबको ऐसे लगता रहता है कि अगर हम फ़िश को खाना कम खिलाएंगे तो फ़िश मर सकती है या फिर उसका ग्रोथ धीरे धीरे हो सकता है, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप फ़िश को खाना थोड़ा थोड़ा खिलाएंगे तो फ़िश का ग्रोथ भी अच्छी तरीके से होगा, वाटर क्वालिटी भी मेंटेन रहेगा और फ़िश भी हेल्दी रहेगा। दोस्तों जो वाटर क्वालिटी है वो आपकी फीडिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है। आपको हमेशा अपने फ़िश को अच्छी क्वालिटी का फ़िश फूड खिलाना चाहिए या फिर जो भी खाना आप उसे खिला रहे हैं वो अच्छी तरीके से साफ होना चाहिए या फ्रेश होना चाहिए। दोस्तों फ़िश को खाना खिलाना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी फ़िश को खाना खिला सकता है, लेकिन मेन चीज़ और मुश्किल तो तब आती है जब फ़िश ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करती है तो उसे बाहर कैसे निकाले। तो इसीलिए अब हम दोस्तों अगले टिप के बारे में जानेंगे। दोस्तों वाटर क्वालिटी मेंटेन रखने के लिए आपका फिल्ट्रेशन सिस्टम जो है वो बहुत ही स्ट्रांग और बहुत ही पावरफुल होना ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको आपके aquarium का वाटर क्वालिटी मेंटेन रखना है तो आप स्पंज फिल्टर का इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों स्पंज फिल्टर का इस्तेमाल करने से वाटर क्वालिटी मेंटेन रहता है। दोस्तों स्पंज फिल्टर में एक बेनिफिशियल बैक्टीरिया होता है, गुड बैक्टीरिया होता है। जैसे हमारे पेट में गुड एंजाइम्स और गुड बैक्टीरिया होते हैं जो हमने खाना खाया है उसे डाइजेस्ट करने में वो हेल्प करते हैं, वैसे ही स्पंज फिल्टर में जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया है वो पानी में बढ़ा हुआ अमोनिया को कम करने में सहायता करता है। इसीलिए दोस्तों आप सबसे पहले स्पंज फिल्टर का इस्तेमाल कीजिए और स्पंज फिल्टर लगाने के दो दिन बाद आप देखिए आपके aquarium का पानी आपको साफ होता हुआ नजर आएगा। आपके aquarium के साइज के हिसाब से आप स्पंज फिल्टर यूज कर सकते हैं। अगर आपके aquarium में फिश ज़्यादा है तो आप दो स्पंज फिल्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप बड़े साइज का स्पंज फिल्टर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों स्पंज फिल्टर बहुत ही सस्ते होते हैं।
मार्केट में अलग अलग साइज़ के स्पंज फ़िल्टर अवेलेबल है, आप इन्हें ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। फिर दोस्तों, आप इंटरनल पावर फ़िल्टर का इस्तेमाल कीजिए। इंटरनल पावर फ़िल्टर का इस्तेमाल करने से फ़िश ने जो वेस्ट प्रोड्यूस किया है, जो पू प्रोड्यूस किया है, वो पूरा इंटरनल पावर फ़िल्टर सक कर लेता है। आपके aquarium के साइज़ के अनुसार आप इंटरनल पावर फ़िल्टर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये एक ग्रेवल फ़िल्टर है। ग्रेवल फ़िल्टर के इस्तेमाल करने से फ़िश जो वेस्ट प्रोड्यूस करती है, वो पूरा इसके नीचे जाके बैठ जाता है, फिर वापस ऊपर नहीं आता है। दोस्तों, ग्रेवल फ़िल्टर मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, आप इन्हें ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। आप मेरे पीछे जो aquarium देख रहे हैं, उसमें मैंने तीनों टाइप के फ़िल्टर इस्तेमाल किए हुए हैं। आप जितने ज़्यादा फिल्टर यूज़ करेंगे, उतना ही आपका aquarium का वाटर क्वालिटी मेंटेन रहता है। अगर आप अपने aquarium को मेंटेन नहीं रखेंगे तो aquarium का वाटर क्वालिटी मेंटेन नहीं रहेगा। दोस्तों, हमारा अगला टिप है aquarium मेंटेनेंस के बारे में। जैसे हम लोग अपना घर मेंटेन रखते हैं, अपनी कार मेंटेन रखते हैं, अपनी बॉडी मेंटेन रखते हैं, वैसे ही हमें aquarium को भी मेंटेन रखना ज़रूरी है। और aquarium को मेंटेन रखने के लिए आप हफ़्ते में एक बार aquarium का पानी ज़रूर चेंज कीजिए। जब आप aquarium को क्लीन करेंगे, उस समय आपको पूरा ग्रेवल क्लीन करना है, पूरा ग्लास क्लीन करना है, फिल्टर्स पूरे क्लीन करने हैं और फिर पानी चेंज करना है। कुछ लोग बहुत दिनों तक aquarium का पानी चेंज नहीं करते हैं, aquarium को मेंटेन नहीं रखते हैं, तो उनका aquarium का पानी खराब हो जाता है। अगर आपको बहुत दिनों तक aquarium का पानी चेंज नहीं करना है तो इस तरीके से आप कैनिस्टर फ़िल्टर बना सकते हैं। इसे घर पर कैसे बनाना है, अगर आपको ये जानना है तो आप मेरे आने वाले अगले वीडियोस में देख सकते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं हमारे बोनस टिप के बारे में। दोस्तों, बोनस टिप ये है कि आपको आपके aquarium का जो लाइट्स है उसे कम से कम इस्तेमाल करना है। लाइट्स को हमेशा ऑन रखने से aquarium में जो फंगस है, जो बैक्टीरिया है, वो बढ़ने लगता है। इसीलिए आप अपने aquarium का लाइट्स जब ज़रूरत है तभी इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों, इन टिप्स को फॉलो करके आप अपने aquarium को क्रिस्टल क्लियर बना सकते हैं। दोस्तों, फ़िश कीपिंग हॉबी में आपको और किसी चीज़ के बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.